अस्सलाम क्लास। बच्चों, आज नेक्स्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों को प्रिंसिपल normal unit vector से रिलेटेड बताना है। बेसिकली आपके जो सिलेबस में टॉपिक इंक्लूड है उसके अंदर आपके पास ऑक्सीलेटिंग प्लेन की इक्वेशन है और आपके पास प्रिंसिपल नॉर्मल लाइन है। इन दोनों की इक्वेशन आपको पता होनी चाहिए। इन दोनों की इक्वेशन से पहले बच्चों आपको जस्ट मैंने दो छोटे छोटे फॉर्मूलाज बताने हैं। अगर आपसे कहा जाए प्रिंसिपल normal unit vector निकालें तो प्रिंसिपल normal unit vector के बच्चों दो फॉर्मूलाज आपके पास होते हैं। आपके पास कर्वेचर की अगर सिंपल बात कर रही हो, In form of curvature आपके पास यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला ये होता है। अगर आपसे यूनिट नॉर्मल का कहा जाए तो यूनिट नॉर्मल का आपके पास ये होता है। ये प्रिंसिपल unit vector का फॉर्मूला है, ये प्रिंसिपल normal unit vector का फॉर्मूला है। दोनों में डिफरेंस क्या है? जब देखें आप लोग सिंपल कर्वेचर के रिस्पेक्ट से बात कर रहे होते हो कि कर्वेचर आपको पता है आपके पास कैसे डिनोट करते हो, टी नॉट या एक्स डबल डॉट आपके पास होता है। अगर आपको कर्वेचर पता है और आपसे कहा गया यूनिट वेक्टर निकालने तो यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला होता है कर्वेचर ओवर कर्वेचर का मैग्नीट्यूड, ठीक है। लेकिन अगर आपको कर्वेचर पता है और आप लोगों से कहा हुआ है कि आप लोगों ने प्रिंसिपल normal unit vector निकालना है, अब जब normal unit vector निकालना है तो उसको आपने एन इंटू एन एस से डिनोट करना है और उसके ऊपर एक और इंपॉर्टेंट कंडीशन होगी कि उसके अंदर कोई भी पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन इंक्लूड नहीं होगा। पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन एक ऐसा पॉइंट होता है जिसपे कोई भी फंक्शन आपको मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू देता है, तो यानी कि पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन इंक्लूड नहीं होगा। इसको इन अदर वर्ड्स में आप ये कह सकते हो कि आप normal unit vector सिर्फ उसी केस में निकाल सकते हो जब आपके पास कर्वेचर की value does not equal to zero होगी। उस केस में आपके पास इसका फॉर्मूला ये होगा। और एक और बात कही हुई है कि अगर आपके पास यूनिट नॉर्मल के केस में के इक्वल्स टू ज़ीरो आ जाए तो एन को डिटरमाइंड नहीं आप कर सकते, वो अनडिटरमाइंड हो जाएगा, क्योंकि किसी चीज़ के ओवर में भी अगर ज़ीरो आ जाए तो वो इन्फिनिटी हो जाती है आपके पास, ठीक है। अब बच्चों ये दोनों बस आपको मैंने फॉर्मूलाज बताने थे। बेसिकली आपके सिलेबस में ये टॉपिक है principal normal and oscillating plane. आपको प्रिंसिपल नॉर्मल और ऑक्सीलेटिंग प्लेन की इक्वेशन बतानी है मैंने आज। देखिए आपको सबसे पहले कहा हुआ है आपके पास देखिए कोई ना कोई कर्व है, इस कर्व के ऊपर कोई भी पॉइंट है एक्स। इस एक्स पॉइंट से अगर हम एक लाइन को पास करें तो ये देखें ये एक ऐसी लाइन है जो कि कर्व को एक पॉइंट पे टच करके गुजर रही है, और ये जो टच करके गुजर रही है बेसिकली ये आपके पास टेंजेंट लाइन होती है और टेंजेंट के परपेंडिकुलर जो लाइन होती है वो नॉर्मल होती है। आपको मैंने बताया हुआ टेंजेंट और नॉर्मल के दरमियान 90 डिग्री का एंगल बनता है आपके पास। तो उन्होंने यहाँ पे थ्योरेटिकल फॉर्म में यही लिखा हुआ है कि this straight line passing through a point X on a curve. आपके पास अगर कोई कर्व है उसके ऊपर कोई पॉइंट एक्स पड़ा है, एक स्ट्रेट लाइन उसके अंदर से पास कर रही है, तो उन्होंने कहा वो जो स्ट्रेट लाइन होगी आपके पास वो पैरेलल होगी unit normal, curve parallel to the unit normal as shown in figure is called the principal normal line or to C at X. अब दो बेसिकली स्ट्रेट लाइंस हैं जो यहाँ पे लाइन पास कर रही है, देखिए वो कह रहे हैं कि वो आपके पास एन के पैरेलल है। ये आपके पास बच्चों नॉर्मल प्लेन है इस डायरेक्शन में, ये नॉर्मल आपके पास प्रिंसिपल नॉर्मल लाइन है, लेकिन जो नॉर्मल प्लेन है वो ये वाला प्लेन है, तो वो कह रहे हैं वो जो लाइन उधर से पास कर रही है बेसिकली वो नॉर्मल लाइन के पैरेलल है, इसीलिए आप उसे इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन कहते हो। जब आपने इसके रिस्पेक्ट से लाइन निकालनी है तो इसका फॉर्मूला आपके पास क्या होगा, y equals to x plus k n.
आपको पता है टेंजेंट लाइन और नॉर्मल लाइन का आपस में एंगल 90 डिग्री का होता है। जो चीज़ आपके पास नॉर्मल के पैरेलल होगी वो चीज़ टी के टेंजेंट के आपके पास परपेंडिकुलर आएगी, यानी कि दोनों ऑपोजिट होते हैं एक दूसरे से। अब ये जो आप लोग गौर करो, ये जो आपके पास टी वेक्टर है, टेंजेंट वेक्टर है और ये नॉर्मल वेक्टर है। नॉर्मल वेक्टर देखें ये ऑक्सीलेटिंग प्लेन के साथ आपके पास है। जो ऑक्सीलेटिंग प्लेन की डायरेक्शन है वही नॉर्मल वेक्टर की डायरेक्शन है, यानी नॉर्मल वेक्टर ऑक्सीलेटिंग वेक्टर के पैरेलल आ रहा है और टेंजेंट वेक्टर नॉर्मल प्लेन के आपके पास पैरेलल आ रहा है। जो चीज़ जिसकी डायरेक्शन में है वो उसके पैरेलल है, जो चीज़ जिसकी डायरेक्शन में है वो उसके पैरेलल है। अगर इसके अकॉर्डिंग आपसे इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन आप पूछिए, नॉर्मल प्लेन की हमने पढ़ ली है, नॉर्मल लाइन की अगर आपसे प्रिंसिपल नॉर्मल लाइन की इक्वेशन पूछी जाए तो वो इक्वेशन होती है y equals to x plus k into n. आपको x की वैल्यू दी जाएगी क्वेश्चन के अंदर, आप वहाँ से k की वैल्यू निकालोगे, कर्वेचर की वैल्यू, n की वैल्यू निकालोगे, वो कर्वेचर ओवर कर्वेचर का मैग्नीट्यूड करके तो इसके अंदर पुट कर दोगे, वो आपके पास प्रिंसिपल नॉर्मल यूनिट लाइन आ जाएगी। और अगर आप लोगों ने ऑक्सीलेटिंग प्लेन निकालना है तो ऑक्सीलेटिंग प्लेन कौन सा प्लेन है, पहले उसकी डेफिनेशन लिखी है। ऐसा प्लेन जो कि नॉर्मल यूनिट वेक्टर के पैरेलल आता है उस प्लेन को आप लोग ऑक्सीलेटिंग प्लेन कहते हो। ऑक्सीलेटिंग प्लेन की इक्वेशन होती है y minus x into T N का, ये ब्रैकेट डाली हुई है बच्चों, ये जो ब्रैकेट डाली हुई है इसका मतलब होता है scalar triple product. Scalar triple product होता है कि फर्स्ट टर्म के बाद डॉट आना है और अगले दो वेक्टर्स के दरमियान क्रॉस आना है। आपने स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट पढ़ा होगा A dot B cross C. Scalar triple product होता है दो टर्म्स के दरमियान डॉट, अगली दो के दरमियान क्रॉस। तो ये जब ब्रैकेट किसी भी चीज़ के ऊपर ऐसे डाली जाए ए बी सी के ऊपर, इसका मतलब होता है उसकी scalar triple product equal to zero है। तो इक्वेशन ऑफ ऑक्सीलेटिंग प्लेन में कह दिया इसकी scalar triple product equal to zero है, यानी आपने वाई माइनस एक्स का डॉट लेना है टी के साथ और टी का क्रॉस लेना है एन के साथ, और इस चीज़ को इक्वल टू जीरो रख के आप लोगों ने सॉल्व करना है। बच्चों जब भी आपने कभी स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट लेना होता है आप हमेशा क्या करते हो, ये कॉलम बना लेते हो, क्रॉस प्रोडक्ट की जगह फर्स्ट वेक्टर के रिस्पेक्ट से सेकंड के थर्ड के रिस्पेक्ट से आप उसका डिटर्मिनेंट निकाल लेते हो। स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट को सॉल्व करने का ये मेथड होता है, यानी कि तीनों वेक्टर्स की वैल्यू को वन बाय वन लिखे उसका मोड आपने निकाल लेना, जो मोड का आंसर होता है वो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट का आंसर होता है। और इसी चीज़ को बताया अगर हम टी को एक्स की फॉर्म में लिखें तो ये इक्वेशन आपके पास इस फॉर्म में चेंज हो जानी है। आपने दोनों इक्वेशन याद करनी है, इसकी डायग्राम, ये डायग्राम याद कर लेनी है और डेफिनेशन याद कर लेनी है। अब इससे रिलेटेड मैं आपको एक एग्जाम्पल करवाती हूँ।